हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। आपके अपने यूट्यूब चैनल ChanakyaNiti पर आप सभी का एक बार फिर मैं अनिल स्वागत करता हूं। आज के सेशन के अंदर भी हम पढ़ेंगे Haryana gk important MCQ, very very important प्रश्न है, तो लास्ट तक सेशन में बने रहिएगा। और जिन्होंने पिछले सेशन हमारे नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिएगा। अगर फर्स्ट टाइम आप चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाला आगामी सेशन आपको आसानी से मिल सके। तो आज का फर्स्ट प्रश्न आता है, दोहान नदी किस जिले में पहुंचकर विलुप्त हो जाती है? तो दोहान नदी किस जिले में पहुंचकर खत्म होगी हरियाणा के अंदर? महेंद्रगढ़ में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछ सकते हैं आपसे, दोहान नदी किस जिले में पहुंचकर विलुप्त होती है? महेंद्रगढ़ के अंदर विलुप्त होती है दोहान नदी। तो नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पर, हरियाणा में कितने वायुसेना स्टेशन हैं? हरियाणा के अंदर कितने वायुसेना स्टेशन बनाए गए हैं? छह वायुसेना स्टेशन बनाए गए हैं। कमेंट बॉक्स में बताइएगा आप, हरियाणा के अंदर जो छह वायुसेना स्टेशन है तो कौन कौन से ज़िले के अंदर ये वायुसेना स्टेशन बनाए गए हैं? आप सभी ने जवाब देना है। बिल्कुल अच्छा प्रश्न है, आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं। हरियाणा में कितने वायुसेना स्टेशन हैं? छः वायुसेना स्टेशन। और मैंने आपसे जो आप पूछा है कि हरियाणा के अंदर जो छः वायुसेना स्टेशन है कौन कौन से ज़िले में बने हैं। तो नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पर, हरियाणा में घुमंतु जाति के लोगों के लिए सरकार ने हाल ही में संबंधित योजना चलाई। तो किससे संबंधित योजना चलाई है, कौन सी योजना चलाई भाई? हरियाणा में घुमंतु जाति के लोगों के लिए हरियाणा सरकार ने घुमंतु जाति के लोगों के लिए राशन कार्ड योजना चलाई है। कौन सी योजना चलाई? राशन कार्ड योजना हरियाणा के अंदर घुमंतु जाति के लोगों के लिए हरियाणा गवर्नमेंट, खट्टर सरकार, हमारे माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने ये योजना चलाई है घुमंतु जाति के लोगों के लिए। नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है, हाल ही में किस गांव का नाम अभिमन्यु पर किया गया? ये तो बिल्कुल पुराना क्वेश्चन है भाई। हाल ही में किस गांव का नाम अभिमन्युपुर किया गया है? पुराना क्वेश्चन इसलिए बोलूँगा क्योंकि जो हरियाणा के गांवों के नाम बदले गए हैं काफ़ी बार एग्जाम में पूछे गए हैं, तो ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है। हाल ही में किस गांव का नाम अभिमन्युपुर किया गया है? तो अमीन गांव का नाम किया गया भाई अभिमन्युपुर। तो कमेंट बॉक्स के अंदर बता दीजिएगा आप, जो अमीन गांव का नाम अभिमन्युपुर किया गया है तो कौन से जिले में ये गांव आता है। नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है आपके स्क्रीन पर, हरियाणा का तीसरा सैनिक स्कूल किस जिले में प्रस्तावित हुआ है? तो हरियाणा का तीसरा सैनिक स्कूल किस जिले में बनाया जाएगा? तो कौन से जिले में बनेगा ये? झज्जर में बनेगा भाई। कहाँ पर बनेगा? झज्जर के अंदर हरियाणा में तीसरा सैनिक स्कूल बनाया जाएगा। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछ सकते हैं आपसे।
नेक्स्ट पढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पर, Indian Institute of Management campus कहाँ बनेगा? तो Indian Institute of Management campus कहाँ पर बनेगा? गारणावती के अंदर बनेगा भाई। कहाँ पर बनेगा? Indian Institute of Management campus Karnavati में। चार इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पर, पेपेसु के लगभग कितने प्रतिशत क्षेत्र में हरियाणा बनाया गया है? तो पेपेसु के कितने प्रतिशत में हरियाणा बना है? पैंतीस प्रतिशत में। क्या है पेपेसु की full form? Patiala and East Punjab State Union. Important है भाई, पूछ लेंगे पेपेसु की फुल फॉर्म क्या है? Patiala and East Punjab States Union. Important है भाई ये। लगभग कितने प्रतिशत तक क्षेत्र में हरियाणा बना है? पैंतीस प्रतिशत तक क्षेत्र में हरियाणा बनाया गया है। नेक्स्ट आता है आपकी स्क्रीन पे, बिल्कुल इजी प्रश्न है, हरियाणा में आखिरी बार राष्ट्रपति शासन कब लगा? तो हरियाणा में आखिरी राष्ट्रपति शासन कब लगा था? छह अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर तेईस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे तक। हरियाणा में उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर तीसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा था। तो ये इम्पोर्टेंट प्रश्न भाई, उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी शुरुआत हुई थी। तो सबसे पहले पंजाब में देश के अंदर राष्ट्रपति शासन की शुरुआत हुई। लगभग कितनी बार पंजाब के अंदर राष्ट्रपति शासन लगा, कमेंट बॉक्स में आपने बताना है। तो शुरुआत देश के अंदर अगर हम बात करें कौन से राज्य से हुई थी? पंजाब से, और तीन बार हरियाणा में लग चुका है। ये हरियाणा के अंदर तीसरा राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर लगा। छः अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर तेईस जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे तक किसके काल में लगा था ये? चंद्रशेखर हमारे प्रधानमंत्री हुआ करते, और जो राष्ट्रपति कौन थे? रामास्वामी वेंकटरमन, और जो मुख्यमंत्री थे चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, और जो राज्यपाल हैं धनिक लाल मंडल। उसके टाइम तीसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा है। तो ये इम्पोर्टेंट प्रश्न हो सकते हैं आपकी एग्जाम की दृष्टि से, पूछ सकते हैं आपसे। नेक्स्ट फिर राज्यपाल से संबंधित क्वेश्चन है, हरियाणा के पांचवें राज्यपाल कौन थे? तो हरियाणा के पांचवें राज्यपाल पूछा है तो कौन थे? श्री हरचरण सिंह बरार। श्री हरचरण सिंह बरार हरियाणा के पांचवें राज्यपाल हुए हैं। तो पहले राज्यपाल तो सभी को पता होगा, दूसरे राज्यपाल का भी सभी को पता है, तो तीसरे राज्यपाल का भी सभी को पता होगा। लगभग आप दस राज्यपाल जो शुरू वाले हैं वो याद कर लीजिएगा। वैसे तो पांच ही राज्यपाल आपके लिए जो सीरीज में अगर आप याद करेंगे तो पांच ही याद कीजिएगा। जैसे इसमें पूछा है हरियाणा के पांचवें राज्यपाल कौन है, तो श्री हरिचरण सिंह बरार पांचवें राज्यपाल हैं।
तो हरियाणा में अब तक कुल कितने राज्यपाल बन चुके हैं, कमेंट बॉक्स के अंदर आपने बताना है। बिल्कुल इम्पोर्टेंट प्रश्न हो सकता है आपकी एग्जाम की दृष्टि से, हरियाणा में अब तक कुल कितने राज्यपाल बन चुके हैं। तो ये आज के सेशन के अंदर भी हमने Haryana gk important MCQ question discuss किए। ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और जो इस सेशन में कमियां रही हैं वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ताकि हम नेक्स्ट सेशन में उन कमियों में सुधार कर सकें। और जल्दी ही हम बहुत अच्छी सीरीज़ Haryana gk या इंडिया जीके संबंधित शुरू करने जा रहे हैं। तो दोस्तों हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा, ऐसे ही प्यार करते रहिएगा। हम आपके लिए अच्छे से अच्छी सीरीज शुरू करेंगे। और जो पिछले सेशन जिन्होंने Haryana gk पॉलिटी और जो हमारी शॉर्ट वीडियो आती है वो नहीं देखी हैं तो ज़रूर देखिएगा। तो अभी तक जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो शेयर नहीं की, लाइक नहीं की, तो ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। अगले सेशन में जल्दी मिलते हैं।